स्टार्ट। किसी देश की शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए विभिन्न प्रकार के निर्णय लेने पड़ते हैं। इस प्रकार के निर्णय लेने का काम सरकार करती है। सरकार जनता के लिए कई तरह के काम करती है। सरकार के कार्यों की प्रकृति उसके स्वरूप पर निर्भर करती है। यदि सरकार तानाशाही है तो यह आवश्यक नहीं है कि वह जनता के भले के लिए कार्य करे। सामान्यतया लोकतांत्रिक सरकार ही जनता के हित में निर्णय लेती है। सरकार जनता को विभिन्न प्रकार की जन सुविधाएँ जैसे सड़कें, स्कूल, अस्पताल, बिजली की आपूर्ति आदि उपलब्ध कराती है। सरकार कई सामाजिक मुद्दों पर भी कार्य करती है, जैसे कि गरीबों के उत्थान के लिए कार्यक्रम चलाना, वह डाक एवं रेल सेवाएँ चलाने जैसे अनेक महत्वपूर्ण काम भी करती है। सरकार का काम देश की सीमाओं की सुरक्षा करना और दूसरे देशों से शांतिपूर्ण संबंध बनाए रखना भी है। सरकार देश के सभी नागरिकों को पर्याप्त भोजन और अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करने की व्यवस्था करती है। जैसे जैसे मानव को अपने आसपास की वस्तुओं का ज्ञान होता गया वैसे वैसे वह अपने लिए और अधिक सुविधाएँ जुटाने लगा। प्रारंभ में मनुष्यों को कपड़े पहनने का ज्ञान नहीं था। वह पेड़ की छाल, बड़े बड़े पत्तों एवं जानवरों की खाल से ठंड के समय अपना बचाव करता था। बाद में वह जानवरों को पालना, पौधे उगाना, अन्न पैदा करना आदि सीख गया, जिससे उसका घुमक्कड़ जीवन समाप्त हो गया और वह एक स्थान पर झोंपड़ी बनाकर रहने लगा और वहीं खेती करने लगा। उसने कुत्ते, बकरी, भेड़ आदि जानवरों को पालतू बना लिया और उनसे अपने कार्य में सहयोग लेने लगा। धीरे धीरे मानव ने धातु की खोज की। पहले तांबा, बाद में जस्ता, फिर सीसा खोजा गया। कुछ स्थानों पर तांबे की कुल्हाड़ी मिलने से पता चला है कि पत्थर के बाद मनुष्य ने धातुओं में सर्वप्रथम तांबे की खोज की।
स्थायी जीवन जीते हुए उसने पेड़ के मोटे तने को लुढ़कते हुए देखकर पहिया बनाना सीखा, जिससे गाड़ी बनाकर उपयोग में लेने लगा। पत्थर की चाक बनाकर मिट्टी के बर्तन बनाने लगा। गेहूं, जौ और कपास की खेती करना, झोपड़ी बनाकर रहना, जानवर पालना आदि कार्य सीखकर वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने लगा। फिल्मों का मूल उद्देश्य हमेशा से मनोरंजन रहा है। प्रेम के बिना मनोरंजन असंभव सा हो गया है। मनोरंजन की स्थिति युग युग में बदलती रही है। पहले सिनेमा देखना ही मनोरंजन का कारण था। बाद में नृत्य और संगीत ने मनोरंजन को बढ़ावा दिया। फिर नृत्य की उत्तेजकता ने मनोरंजन दिया। जब इन सब दृश्यों को दर्शक पिटे पिटाए मानने लगा तो स्नान दृश्य और बलात्कार के दृश्य जोड़े गए और यह क्रम बढ़ते बढ़ते नग्न वासनात्मक दृश्यों में उतर गया। प्रश्न वासनात्मक दृश्यों की आवश्यकता, अनावश्यकता या अनिवार्यता का नहीं, प्रश्न है केवल मनोरंजन में वृद्धि का। पैरा। मनोरंजन जीवन के लिए अनिवार्य तत्व है। इसके अभाव में प्राणी मात्र मानसिक विकारों से ग्रस्त हो जाता है। उसके स्वभाव में रुखाई और चिड़चिड़ापन आ जाता है। जीवन का संतुलन बिगड़ जाता है तथा जीवन नीरस हो जाता है। बीसवीं शताब्दी की छठी दशाब्दी से पूर्व मनोरंजन के प्रमुख साधन थे चित्रपट, आकाशवाणी, पॉकेट उपन्यास, सर्कस, रंगमंचीय नाटक, ताश, कैरम, शतरंज, नौका विहार तथा पिकनिक में भी मानव ने पर्याप्त आनंद लूटा। जीवन में जूझते मानव को समय के अभाव की प्राचीर लांघना कठिन हो रहा था। समय के अभाव में चित्रपट का सशक्त साधन प्रतिदिन उसका मनोरंजन करने में असमर्थ था। आकाशवाणी का मनोरंजन सुलभ और सशक्त तो था, किंतु मात्र ध्वनि पर आधारित था। नयनों का सुख उसमें कहाँ था। उधर ताश और कैरम के लिए साथी चाहिए। पैरा। दूसरी ओर भारतीय गांव देश की सबसे पिछड़ी बस्ती है। दरिद्रता की साकार प्रतिमा है। अज्ञान और अशिक्षा की धरती है। रोग और अभावों के अड्डे हैं। ईर्ष्या और द्वेष के अग्निकुंड हैं। शिक्षालयों और औषधालयों की पहुंच के परे हैं। मुकदमेबाजी के अखाड़े हैं। गांवों की दुर्दशा का मुख्य कारण है अशिक्षा।
अशिक्षा अज्ञान की जननी है। अज्ञान अंधकार का पथ प्रदर्शक है, ईर्ष्या द्वेष का सहयोगी है। दूसरे के खेत का पानी अपने खेत की ओर मोड़ लेना, दूसरे की कटी फसल अपने खेत में डाल देना, दूसरे के हरे भरे खेतों में अपने पशु छोड़ देना किसान की अज्ञानता के प्रतीक हैं। दूसरी ओर जिससे वैर हो उसके पशु हँकवा देना, खलिहान फूँक देना, घर में सेंध लगवा देना यहाँ आम प्रवृत्ति है। बात बात में झगड़ना, लठ बरसाना, भाले फरसे निकाल लेना ग्रामीणों का स्वभाव बन गया है। अज्ञानता का ही दुष्परिणाम है कि सेठ साहूकार ग्रामवासियों को लूटते हैं। पाँच देकर दस पर अंगूठा टिकवाते हैं, सूद में उसके कपड़े उतारते हैं और मूल में उनको बंधुआ मजदूर बना लेते हैं। जन्मोत्सव, शादी तथा अन्य धार्मिक और पारिवारिक उत्सवों में ग्रामीण जन झूठी शान में चादर से बाहर पैर पसारते हैं, अपने भविष्य के अंधकार को निमंत्रण देते हैं। अपना भला बुरा सोचने की ताकत उनमें नहीं है। पैरा। कृषि उत्पादनों में वृद्धि हरित क्रांति का उद्देश्य है। उन्नत रीति से कृषि करने के वैज्ञानिक उपायों की खोज और प्रयोग हरित क्रांति के साधन हैं। कृषि उत्पादनों द्वारा देश को स्वावलंबी बनाकर विदेशी मुद्रा की बचत करना हरित क्रांति की आकांक्षा है। सदियों से गरीब, रूढ़िवादी और हीन भावना से ग्रस्त किसान की आर्थिक और सामाजिक उन्नति करना इस क्रांति की परोक्ष मंगलमयी भावना है। अप्रयुक्त कृषि भूमि को कृषि मजदूरों में बांटकर खेती करवाना इस क्रांति की एक योजना है। राष्ट्र को हरित क्रांति का नारा देने और उसे योजनाबद्ध रूप से कार्यान्वित करने का श्रेय बाबू जगजीवन राम को है। उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में वे श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार में कृषि मंत्री थे, तब ही उन्होंने कृषि के नए नए प्रयोगों द्वारा हरित क्रांति लाने का बिगुल बजाया था। पैरा। शहर निवास के दोष भी हैं। यहाँ का वायुमंडल प्रदूषित है। पेट्रोल और डीजल वाहनों के एग्जास्ट पाइपों से, कारखानों की चिमनियों से, रेल के इंजनों से, घरों के स्टोव से, रासायनिक गैसों से विद्युत के निर्माण प्रक्रिया से जो वायु प्रदूषण होता है उसमें सांस लेना भी कठिन हो जाता है। दूसरी ओर नगर का समस्त मल मूत्र कारखानों का रासायनिक अवशेष समीपस्थ नदी में बहा दिया जाता है। उससे नदी जल दूषित हो जाता है। उस दूषित नदी जल को शुद्ध कर पेय के लिए प्रस्तुत किया जाता है। अब जरा गांव में चलिए। शीतल मंद सुगंध समीर अपने सुखद स्पर्श से आपका आलिंगन करेगी। फूली हुई सरसों का सुहावना दृश्य मीलों तक पीताम्बरी छटा उपस्थित कर देगा। ऋतु अनुकूल रवास और मटर की फलियां, चने के छोले, मक्का के भुट्टे, गेहूं, जौ, चना, बाजरा की बालें, मटकती हुई सेंधें, खिलते खरबूजे, रस भरे रसाल और गन्ने, हरी सब्जियों के शस्य श्यामल खेत आपके तब मन को हरा कर देंगे। शुद्ध वायु का कुंज है गांव और नरक कुंड है शहर। स्टॉप।